मसीह में मेरे प्रिय भाई बहन बच्चों लोग, आज हम मनन करेंगे फिलिप्पियों की पत्री, उसका चौथा अध्याय दूसरा वचन से तेईस वचन तक हम पढ़ेंगे और उसके ऊपर हम मनन करेंगे।
फिलिप्पियों के नाम पौलुस प्रेरित की पत्री, चौथा अध्याय। मैं यूओदिया को भी समझाता हूँ और सुन्तुखे को भी कि वे प्रभु में एक मन रहें। और हे सच्चे सहकर्मी, मैं तुझसे भी विनती करता हूँ कि तू उन स्त्रियों की सहायता कर, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ सुसमाचार फैलाने में क्लेमेंस और मेरे उन और सहकर्मियों समेत परिश्रम किया, जिनके नाम जीवन की पुस्तक में लिखे हुए हैं। प्रभु में सदा आनंदित रहो। मैं फिर कहता हूँ, आनंदित रहो। तुम्हारी कोमलता सब मनुष्यों पर प्रकट हो, प्रभु निकट है। किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएँ। तब परमेश्वर की शांति जो समझ से बिल्कुल परे है, तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। निदान, हे भाइयों, जो जो बातें सत्य हैं और जो जो बातें आदरणीय हैं और जो जो बातें उचित हैं और जो जो बातें पवित्र हैं और जो जो बातें सुहावनी हैं और जो जो बातें मनभावनी हैं, निदान, जो जो सद्गुण और प्रशंसा की बातें हैं, उन्हीं पर ध्यान लगाया करो। जो बातें तुमने मुझसे सीखी और ग्रहण की और सुनी और मुझमें देखी, उन्हीं का पालन किया करो। तब परमेश्वर जो शांति का सोता है, मैं प्रभु में बहुत आनंदित हूँ कि अब इतने दिनों के बाद तुम्हारा विचार मेरे विषय में फिर जागृत हुआ है। निश्चय तुम्हें आरंभ में भी इसी का विचार था, पर तुम्हें अवसर न मिला। यह नहीं कि मैं अपनी घटी के कारण यह कहता हूँ, क्योंकि मैंने यह सीखा है कि जिस दशा में हूँ उसी में संतोष करूँ। मैं दीन होना भी जानता हूँ और बढ़ना भी जानता हूँ। हर एक बात और सब दशाओं में मैंने तृप्त होना, भूखा रहना और बढ़ना घटना सीखा है। जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो भी तुमने भला किया कि मेरे क्लेश में मेरे सहभागी हुए। और हे फिलिप्पियो, तुम आप भी जानते हो कि सुसमाचार प्रचार के आरंभ में जब मैंने मकिदुनिया से कूच किया, तब तुम्हें छोड़ और किसी मंडली ने लेने देने के विषय में मेरी सहायता नहीं की। इसी प्रकार जब मैं थिस्सलुनीके में था, तब भी तुमने मेरी घटी पूरी करने के लिए एक बार क्या वरन दो बार कुछ भेजा था। यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, परंतु मैं ऐसा फल चाहता हूँ जो तुम्हारे लाभ के लिए बढ़ता जाए।
मेरे पास सब कुछ है, वरन बहुतायत से भी है। जो वस्तुएँ तुमने इप्फ्रुदीतुस के हाथ से भेजी थीं, उन्हें पाकर मैं तृप्त हो गया हूँ। वह तो सुगंध और ग्रहण करने के योग्य बलिदान है, जो परमेश्वर को भाता है। और मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा। हमारे परमेश्वर और पिता की महिमा युगानुयुग होती रहे। आमीन। हर एक पवित्र जन को जो यीशु मसीह में है, नमस्कार कहो। जो भाई मेरे साथ हैं, तुम्हें नमस्कार कहते हैं। सब पवित्र लोग, विशेष करके जो कैसर के घराने के हैं, तुमको नमस्कार कहते हैं। हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह तुम्हारी आत्मा के साथ रहे।
प्रभु की महिमा हो। इन दिनों में हम लोग मनन करते आ रहे हैं फिलिप्पियों की पत्री से एक दो तीसरा अध्यायों से हम मनन करते आए हैं। काफी सारे बातों को हम लोग सीखे हैं। आज ये चौथा अध्याय से भी आज हम कुछ खास बातों को सीखेंगे। इस पूरा अध्याय में खास दो चीज को हम ध्यान से हम देख सकते हैं। एक है प्रभु में आनंदित रहना, दूसरा है हमारे जरूरत परमेश्वर से पूरा होना है। वो दोनों के बारे में हम लोग आज मनन करेंगे। सबसे पहले प्रभु में आनंदित रहने के बारे में हम मनन करेंगे। यहाँ शुरुआत में ही हम लोग देखे हैं, पहला वचन में ही देख रहे हैं, मेरे भाइयों जिसमें मेरा जी लगा रहता है, मेरा आनंद और मुकुट हो। पौलुस से फिलिप्पियों की पत्री में आनंद, आनंद का जो शब्द है करीबन पंद्रह बार इस्तेमाल करते हुए हम देख सकते हैं। एक एक अध्याय में इस शब्द बार बार दोहराते हुए हम देख सकते हैं। ये चौथा अध्याय में भी चार बार कम से कम बता रहे हैं। इसके पहले भी पहला और दूसरा अध्याय में भी कितनी बार आनंद, आनंद, प्रभु में आनंद, उसके बारे में बातें कर रहे हैं। प्रभु में आनंदित रहना चाहिए, वो तीसरा अध्याय में भी पहला वचन में भी बता रहे हैं। यहाँ पर भी चार अध्याय चार वचन में भी कहते हैं, प्रभु में आनंदित रहो, सदा आनंदित रहो, फिर से कहता हूँ आनंदित रहो। उसको पूरा जोर लगाते हुए बताते हैं, हमेशा आनंदित रहो, बार बार मैं कहना चाहता हूँ आनंदित रहो। और जो लिखने वाला प्रेरित पौलुस है वो तो जेल खाना में पड़े हुए थे और उसको मृत्यु का सजा दे दिए गए थे, वो तो मरने वाले ही थे। वही दूसरा अध्याय में हम लोग पढ़े थे कि मैं एक अर्घ के समान में समर्पण किया जा रहा हूँ, मैं सैक्रिफाइस किया जा रहा हूँ करके अपने बारे में बता रहे हैं। और पहला अध्याय में लास्ट में बता रहे हैं, मेरे लिए जैसा आपने सुना मेरे बारे में, वो जो मेरे लिए संघर्ष है, मेरे लिए समस्या है, वो तो जरूर है, आपका जीवन में भी आता है, मेरे में भी है, ऐसा बता रहे हैं। तो जो आदमी है संकट में गुजर रहे हैं, जो आदमी मृत्यु की सजा में है, जो आदमी जेल खाना में पड़े हुए हैं, वो आनंदित रहने के लिए संभव है तो हमारे लिए भी संभव है। लेकिन आनंदित रहने का, प्रभु में आनंदित रहने का है, सदा आनंदित रहना है। फिर से कहते हैं आनंदित रहो, प्रभु में आनंदित रहना है। प्रभु में आनंदित रहना वो हमारा परिस्थिति का आधार पर नहीं है। जो लोग आनंद रहने के लिए सोचेंगे तुरंत, अरे भाई मेरे को आनंद चाहिए, तुरंत एक पार्टी मनाएँगे, कहीं हम टूर प्रोग्राम करेंगे, कहीं ट्रिप करेंगे, कहीं कोई जगह में घूम फिर के आ जाएँगे टूरिस्ट प्लेस में। ऐसा आनंद उठाने के लिए लोग काफी सारे सोचते हैं, काफी सारे फिल्म्स देखने के लिए भी चाहते हैं, कोई गाना सुनना चाहते हैं, कोई लोग नाचने के लिए कोशिश करते हैं। बाहर की तरफ से जो आनंद है, खाने पीने में जो मिलता है वो नहीं है, वो है स्वर्ग राज्य का आनंद नहीं है, दुनिया के आनंद है। लोग खाने पीने में आनंदित होते हैं। हम भी खाने पीने में आनंद होना गलत नहीं है, लेकिन हमारा आनंद प्रभु में आनंद है। वो आनंद हमें कैसे मिलता है, इस अध्याय में पूरा हम अच्छी तरह हम सीख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए, प्रभु में आनंदित रहने रहने के लिए हम प्रभु में बने रहना चाहिए। वही पहला वचन में कहते हैं प्रभु में बने रहो। पर कल भी हम पढ़े थे वो वचन को, यहाँ पर भी आज देख रहे हैं प्रभु में बने रहना चाहिए, प्रभु के साथ बराबर जुड़े हुए रहना चाहिए। वही आनंद का एक मूल सोता है। और दूसरा है, वहाँ लिख रहे हैं दो बहनों के बारे में बातें कर रहे हैं। दूसरा वचन में यूओदिया और सुन्तुखे को मैं समझाता हूँ। यूओदिया और सुन्तुखे दोनों के बारे में बोल रहे हैं, दोनों को प्रभु में एक मन रहना चाहिए। ये दोनों अच्छे बहन लोग हैं, वो लोग प्रेरित पौलुस के लिए सेवा में मददगार है। उनके बारे में कहते हैं, उनका नाम जीवन किताब में लिखे हुए हैं, लेकिन उनसे कहते हैं तुम लोग एक मन हो जाना। देखिए, प्रभु में अच्छे लोग भी होते हैं, प्रभु में बहुत मददगार भी होते हैं। वो लोग का जीवन में भी कभी कभी रिश्ता में दरार आ जाता है, कुछ न कुछ समस्या आ जाता है। उसके कारण वो लोग प्रभु में वो लोग बलवान नहीं हो पाते हैं, आनंदित नहीं हो पाते हैं। तो प्रभु में आनंदित रहने के लिए सबसे पहले हमारा पास सलाह है परमेश्वर का वचन के द्वारा कि हम अपना रिश्ता उनको सही करना चाहिए। परमेश्वर के साथ हमारा रिश्ता सही होना चाहिए। जो जो हमारा भाई बहन है, विश्वासी लोग है, जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके साथ हमारा समस्या है, उसको हम ठीक करने के लिए पूरी तरह से कोशिश करना चाहिए, तभी हम प्रभु में आनंदित रह पाएँगे। और दूसरा, प्रभु में आनंदित रहने के लिए हमारे लिए मन में एक संतुष्ट मन होना बहुत जरूरी है। यही हम पौलुस अपना जीवन की अनुभव को बता रहे हैं। कोई भी परिस्थिति है, दिन होना भी जानता हूँ, बढ़ना भी जानता हूँ, हर एक बात में सब दशाओं में मैं तृप्त होना, भूखा रहना, बढ़ना घटना सीखा है। जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो ये चार तेरह जो वचन है, काफी सारे लोग अपने जीवन में इसको इस्तेमाल करने के लिए कोशिश करते हैं। सोचते हैं मैं सब कुछ कर सकता हूँ, जो सामर्थ्य देता है मुझे सब कुछ कर सकता हूँ। तो इसको बराबर समझना चाहिए। सब कुछ कर सकता है ऐसा नहीं है, सब काम करने के लिए हमको प्रभु सामर्थ्य दे देंगे, हम जो मर्जी हम करेंगे उसमें सामर्थ्य देंगे, ऐसा नहीं सोचना है। जो भी काम करने के लिए प्रभु हमें बोलते हैं वो काम करने के लिए जरूर परमेश्वर हमें सामर्थ्य देगा। यहाँ पर आनंदित रहने के लिए प्रभु जी का वचन हमें सिखाता है, तो आनंदित रहने के लिए भी वही सामर्थ्य देगा। मन में तृप्त होने के लिए वो सामर्थ्य देगा। बोलता है मैं दिन होना भी जानता हूँ, सब कुछ मैं सीखा हूँ। सिखाता है परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है, प्रभु हमें बल देता है, हमें मन में संतुष्ट होने के लिए हमें सिखाता है। तभी प्रभु में हम आनंदित रह सकते हैं। जो भी फरियाद करते रहेंगे, कुड़कुड़ाते रहेंगे, दूसरे के विरोध में बातें करते रहेंगे, प्रभु में आनंदित नहीं रह पाएँगे। उनको खुश करने के लिए दूसरे लोगों को हमेशा वो लोग निर्भर रहेंगे। वो हो जाएगा तो मैं खुश हो जाऊँगा, वो मिल जाएगा तो खुश हो जाऊँगा। हमेशा दूसरे के ऊपर डिमांड करते रहेंगे, वो लोग कभी भी आनंदित नहीं रह पाएँगे। देखिए प्रेरित पौलुस के अनुभव को हम देख सकते हैं। उसके लिए पैसे की कमी थे, सब चर्च वाला मदद नहीं किया, फिलिप्पी कलीसिया वाला मदद किया, लेकिन फिर भी पौलुस उन लोगों के ऊपर नाराजगिरी में नहीं रहा। जो लोग दिए या नहीं है उनको बारे में वो कुछ सोच नहीं रहा है। जो लोग दिए हैं उनको जरूर आशीष कर रहे हैं। कभी भी हम कंप्लेन करने जाएँगे, फरियाद करते रहेंगे, दूसरे के प्रति हमारा मन में कड़वाहट रखेंगे, कभी भी हम आनंदित नहीं रह पाएँगे। दुनिया में देखिए सब लोग हमारा जैसे नहीं होंगे, सब लोग हमसे प्यारा नहीं रहेंगे, सब लोग हमको मदद नहीं करेंगे। कुछ लोग करेंगे, कुछ लोग नहीं भी करेंगे। फिर भी कोई भी परिस्थिति के ऊपर हमारा आनंद निर्भर नहीं होना चाहिए। कोई भी इंसान के ऊपर वो निर्भर नहीं होना चाहिए। वो इंसान मुझे ये दे देगा, वो कर देगा तो मैं आनंदित रहूँगा, ऐसा सोचेंगे, कभी भी आनंदित नहीं हो सकते हैं। प्रभु में आनंदित रहना नया नियम के अंदर में अंदर का चीज है, इंसान के हृदय का चीज है। हृदय को संभालना बहुत जरूरी है। पुराना नियम में नहेम्याह का आठ दस में हम पढ़ते हैं, प्रभु में आनंदित रहना तुम्हारा ताकत करके लिखा हुआ है। वहां तो फिर भी वहां पर हम खाने पीने के बातों को हम देख रहे हैं, नहेम्याह को उस किताब में देख रहे हैं, अच्छे से खुशी से खाओ पीवो, दूसरों को भी भेजना, ऐसा करके उन दिनों में वो लोगों का ऐसे विचार के बारे में काफी सारे आत्मिक चीजों के बारे में जानकारी नहीं है। फिर भी वो लोगों को परमेश्वर उनके ज्ञान के अनुसार परमेश्वर ने उनको सिखाया है कैसे वो लोग आनंदित रहना चाहिए। तो पुराना नियम में भी नया नियम का कुछ बातें हैं छिपे हुए रहते हुए हम देख सकते हैं, लेकिन नया नियम में आएँगे उसके विवरण से हम समझ पा रहे हैं। प्रभु में आनंदित रहने से, खाने रहने के लिए खाने पीने से नहीं है, लेकिन जरूर हम आनंदित रहेंगे। खाना पीना भी उसमें शामिल हो सकते हैं, गलत नहीं है, लेकिन उसी के ऊपर निर्भर नहीं है। यहाँ पर लिख लिख रहे हैं, कमी होने के लिए भी जानता हूँ, बढ़ना भी जानता हूँ, सब कुछ सब दशा में भूखा रहना भी मैं जानता हूँ। मतलब कोई भी परिस्थिति में भी संतुष्ट मन रखेंगे, वही हमारा आनंद का सोता रहेगा। प्रभु ये संतुष्ट मन देगा, इसी के लिए सामर्थ्य देगा। कई स्पोर्ट्समैन बोलेंगे मेरा प्रभु मुझे बल देगा इसलिए मैं स्पोर्ट्स में जीतूंगा। ठीक है, वो इस्तेमाल कर रहा है उस वचन को, विश्वास के वचन को इस्तेमाल करना गलत नहीं है, लेकिन खास हमें समझना पड़ेगा वो प्रभु का इच्छा है क्या। प्रभु का इच्छा है जो करने के लिए प्रभु बोलेगा जरूर हमें उसमें सामर्थ्य परमेश्वर हमें देगा। आनंदित रहना प्रभु का इच्छा है, उसके लिए वो सामर्थ्य हमें देता है, हमको सिखाता है, संतुष्ट होने के लिए सिखाता है। और दूसरा आनंद रहने, आनंदित रहने के लिए और हम सीखना चाहिए, हमारा बोझ प्रभु पर डालने के लिए हमें सीखना चाहिए। बार बार बाइबल में हम वचन में पढ़ पा रहे हैं, अपना बोझ प्रभु पर डालो, फिर भी हम अपना बोझ उठाते हुए हम दुखित रहते हैं। फिर बोलते हैं प्रभु मैं खुश नहीं रह पाता हूँ, हमेशा चिंता में रहता हूँ, ऐसा करके चिंता में डूबते रहते हैं। और इतना भी नहीं, दूसरों को ऊपर भी बोझ डालते हुए भी उनको भी चिंतित हम कभी कभी करा देते हैं। यहाँ लिखे, लेकिन पौलुस लिख रहे हैं किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारा निवेदन प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएं। तब परमेश्वर की शांति जो सारी समझ से परे है तुम्हारा हृदय और तुम्हारा विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। देखिए परमेश्वर की शांति है। यीशु ने कहा यूहन्ना पंद्रह में मेरा आनंद तुझे देता हूँ। यूहन्ना चौदह सत्ताईस में यीशु ने कहा मेरे ही शांति मैं तुझे देता हूँ। तो उनका शांति है, समझ से परे है। कभी कभी हम दुनिया में काम करते हुए हम अनुभव किया है, बाकी लोग देखते थे हमको, कैसे आप, कैसे साहब, कैसे आप मुस्कुराते रहते हो, इतने लोग ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, आप फरियाद नहीं कर रहे हो, गाली नहीं दे रहे हो, कंप्लेन नहीं कर रहे हो। उनको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि हमारे अंदर परमेश्वर का शांति दिया हुआ है, वो समझ से परे हैं, उनको समझ में नहीं आएगा, लेकिन परमेश्वर हमें देता है। किसी भी बात की चिंता न करेंगे, प्रभु के ऊपर हम डाल देंगे, अपना बोझ प्रभु पर डाल दो। भजन संहिता पचपन में हम पढ़ते हैं, प्रभु परमेश्वर के ऊपर अपना बोझ को डाल देना चाहिए, जरूर वो आपको संभालेगा। इवन पहला पतरस पांच में पौलुस पतरस लिख रहा है, तुम्हारा चिंता उस पर डाल देना, क्योंकि उनका तेरा ध्यान है, तेरा चिंता है, वही हमारा चिंता करेगा, इसलिए हम उसके ऊपर डाल देंगे, तभी हम आनंदित रह सकते हैं। प्रभु में आनंदित रहने के लिए मन संतुष्ट होना जरूरी है। प्रभु में आनंदित रहने के लिए प्रभु के साथ जुड़े हुए रहना जरूरी है। प्रभु में आनंदित रहने के लिए हमारे रिश्ताओं को सही करना जरूरी है। प्रभु में आनंदित रहने के लिए बोझ प्रभु पर डालने के लिए हमें सीखना चाहिए। ये सब चीज कुल मिलकर ही प्रभु का आनंद को हमारे अंदर लेकर आएगा। प्रभु बल देगा। ऐसे ऐसे हमारा मन में संतुष्ट रहने के लिए वो सिखाएगा। अच्छे अच्छे बातों को सोचना भी चाहिए, ये भी आगे बता रहे हैं आठवां वचन में। इसलिए मेरे भाइयों, जो जो बातें सत्य है, जो जो बातें आदरणीय है, जो जो बातें उचित है, जो जो बातें पवित्र है, सुहावनी है, मनभावनी है, सद्गुण है और प्रशंसा की बातें, उस पर ध्यान लगाया करो। कैसे कैसे विचार हमारा मन में होना चाहिए। विचार ऐसे एक चीज है, कभी रुकती नहीं, हमेशा कोई ना कोई विचार तो आते रहेगा। हम जानवर जैसे नहीं है, हम मिशन जैसे नहीं है, हमारा मन में कोई ना कोई विचार तो जरूर आते रहेगा, लेकिन उस विचार में क्या हम रखे हैं, क्या हम अंदर रखे हैं, उसके हिसाब से वो सोचेगा। जैसे कंप्यूटर में हम देख रहे हैं, जो भी सॉफ्टवेयर डाला हुआ है, जो भी उसमें डाला उसके हिसाब से वो काम करता है। हमारा मन के अंदर में हम जो डाल के रखे हैं उसमें हम ध्यान देना चाहिए। नीति वचन चार में हम देख रहे हैं, तेरे मन की रक्षा, हृदय की चौकसी पूरी यत्न से करो, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। चार तेईस में नीति वचन में हम पढ़ रहे हैं, पुराना नियम में। हमारा विचार को हम सही नियंत्रण में ला सकते हैं। परमेश्वर की आत्मा संयम की आत्मा है, हमको मदद करता है। सही बातों का हमें वचन से सीखना चाहिए। प्रभु के दास लोगों से, प्रभु के वचनों से बार बार हम सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे। वचन हमारा मनों को शुद्ध करते रहता है, पूरा हमारा विचार को सही करते रहता है। यही रोमियो बारह में दो में हम देख रहे हैं, तुम्हारा मन बदलता जाए, नया होते जाए। प्रभु की इच्छा को जानोगे, मन नया होते जाएगा। यही हमारा योग्य आराधना है। मन रूपांतर पाना है, दुनिया के सदृश नहीं बनना है। दुनिया के विचारों को रखते रहेंगे, प्रभु में आनंदित नहीं रह पाते हैं। दुनिया के विचार क्या है? चिंता करना, दूसरों को मजाक उड़ाना, दूसरों को नीचा करना, दूसरे से कंपटीशन करना, अपना आप को बड़ा करना, ये सब दुनिया का विचार है। दुनिया का सदृश रहकर प्रभु का आनंद को हम अनुभव नहीं कर पा रहे हैं। प्रभु का आनंद को पाने के लिए प्रभु का सदृश हम बनना है। हमारे विचारों को फिलिप्पियों दो में हम पढ़ते थे, मसीह में जो विचार था वही विचार वही आपके मन में भी रहे, उनके जैसे सोचना है। वो पवित्र आत्मा हमको सिखाता है वचन के द्वारा, प्रभु के दास लोगों के द्वारा सीखने को मिलता है। यहीं पर बोलते हैं, पौलुस आगे कहते हैं, जो बातें तुमने मुझसे सीखी, ग्रहण की, सुनी और मुझ में देखी, उसी का पालन किया करो। पौलुस से काफी सारे चीज वो लोग सीखा है, आज भी हम सीख रहे हैं। उसके मन के विचार कैसे थे, कल हम मनन कर रहे थे फिलिप्पियों तीसरा अध्याय में, कैसे कैसे विचार उसके अंदर था। कभी भी अपने बारे में वो नहीं सोचता था मैं पूरा कंप्लीट हो गया, हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हो गया। बोलते मैं निशाने की ओर दौड़ते जाता हूँ, उनकी धार्मिकता को मुझे पाना है, मसीह जैसे मुझे बनना है, ऊपर बुलाए गए उस बुलावट को पूरी करना है। उसके मन में मन की उमंग ये था, उनके विचार ये था।
वो विचार को वहाँ पर लिखे रखे हैं। बोलते मसीह को पाने के लिए, उसके साथ मरे हुए में से जी उठने के लिए, उसके साथ दुख उठाने के लिए, उसके समानता में बनने के लिए, हर चीज को मैं कूड़ा समझता हूँ, कचरा समझता हूँ। अपने मन में से कचरा को हमेशा सफाई करते रहा। कचरा उसके मन में भी डालने के लिए शैतान कोशिश किया होगा, जैसे हमारा मन में भी डालने के लिए कोशिश करते रहता है। लेकिन पौलुस हमेशा वो कचरा को सफाई करते रहा। मैं कूड़ा समझता हूँ, कचरा समझता हूँ, जो बातें लाभ की था वो हानि समझता हूँ। उसके विचार सही विचार रहने के कारण सही चाल चलन रहा। विचार सही नहीं रखेंगे, विचार में कुछ लोग सोचते मैं तो विचार ही कर रहा हूँ, ये तो पाप नहीं है, लेकिन विचार जो है पाप का एक गर्भस्थान है। जैसे सांप के अंडा जैसे है, वो सांप के अंडा रहेगा, वो रखे रखेंगे, पालन करेंगे उसको, जरूर वहां से सांप के बच्चे आएंगे, बढ़ेंगे और काटेंगे। बुरी विचार, बुरी चाल चलन का एक शुरुआत है। हर चीज विचार से शुरू होती है। इसलिए याकूब पहला अध्याय में लिख रहे हैं, अभिलाष गर्भवती होकर पाप को जन्म देती है, पाप परिपूर्ण होकर मृत्यु को लेकर आता है। इसलिए मेरे भाई बहन धोखा ना खाना, ऐसा वो लिख रहा है। धोखा खाना मतलब क्या है? पाप का विचार रखूंगा, पाप नहीं करूंगा, ऐसा सोचेंगे, हम लोग धोखा पाते हैं, धोखा खाते हैं, ठोकर खाते हैं। शैतान हमें ऐसे धोखा देता है, चलो ठीक है, कोई नहीं, विचार में रहने में कोई नहीं है, जब तक पाप नहीं बनेगा कुछ नहीं, कौन देख रहा है तुम्हारा विचार को। ऐसा शैतान लोगों के मन में गलत भावना को डाल देता है। लेकिन हमारा विचारों को देखने वाला परमेश्वर, विचारों को हम रखे रहेंगे, वो गलत परिणाम में हमें पहुंचा देगा। इसलिए कैद करना, खंडन करना, दूसरों को दस में हम देख रहे हैं, मसीह का आज्ञाकारी बनाना, मसीह का नीचे उनको लाना है, मसीह के अनुसार सोचने के लिए सीखना है। देखिए ऐसे स्वर्गीय विचार है, आत्मिक विचार है, ऊपर का विचार है, ऊंचे विचार है, ऐसे नहीं आता है। हम लोग इस दुनिया में जन्म हुए लोग है, मिट्टी का विचार सोचते हैं, दुनियादारी का सोचते हैं। फिलिप्पियों तीन में यही पौलुस बता रहे हैं दूसरे लोगों के बारे में। वो लोग पृथ्वी के बातों को सोच रहे हैं, उनका भगवान उनका पेट है, दुनिया की बातों पर वो लोग मन लगाए रहते हैं। लेकिन हमारा नागरिकता स्वर्ग में है, वहां से प्रभु यीशु आने के लिए हम बाट जोते रहते हैं, ऐसा करके लिख रहे हैं। तो हमारा विचार स्वर्गीय विचार, आत्मिक विचार वचन से हमें सीखने को मिलता है, पवित्र आत्मा में सिखाता है। पौलुस जैसे, तीमुथियुस जैसे, Epaphroditus जैसे, जो जो लोगों के उदाहरण देखेंगे, वो लोग कैसे सोचे थे, कैसे वो लोग अपना विचार को प्रभु में रखे हैं, प्रभु के दास लोगों के साथ जोड़ के रखे हैं, उनके पीछे चलते हुए वो लोग सही विचार को अपनाए हैं। आज हमें भी अपनाना है। सही विचार रहेगा, सही परिणाम आएगा। विचार को सही करना चाहिए। और प्रभु के दास लोग जो सही बातों को कह रहे हैं, कर रहे हैं, उनके आदर्श रखना है, उनको उदाहरण को देखना है, उनसे सीखना है, उनका जीवन को देखना है, उनसे सुनना है, उनका आदर करना है। जरूर हम सही विचार को सीख पाएंगे। वो सही विचार अपना आप से नहीं आता है। हम स्वाभाविक से हम अच्छे लोग नहीं हैं। पवित्र आत्मा जो है वचन के द्वारा हमारा विचारों को नया बनाते रहता है। हर दिन मन नया होते जाता है। यही हमें सीखने को मिलता है। प्रभु में आनंदित रहने का सीक्रेट यही है, बल्कि पैसा खर्चा करेंगे, इधर उधर टूर प्रोग्राम बनाएँगे, घूमते रहेंगे। ज्यादा करके गुजरात में लोगों को हम देख रहे हैं, ये बात उन लोगों के अंदर एक गढ़ जैसे बने हुए हैं, इधर उधर भागते रहते हैं आनंद उठाने के लिए, पैसा खर्चा करते हैं। फिर हम आते हैं, देखते हैं घर पे आकर लड़ाई झगड़ा होते हैं, लड़ाई झगड़ा होते हैं, मन में संतुष्ट नहीं है, फरियाद करते रहेंगे, कंप्लेन करते रहेंगे। आज मेरे भाई बहन, घूमना पाप नहीं है, खाना पीना पाप नहीं है, पैसा सही काम के लिए खर्चा करना पाप नहीं है, लेकिन पैसा प्रभु के लिए भी देना चाहिए। यही हमको सीखना है। प्रभु में आनंदित रहेंगे, स्वार्थी नहीं है। प्रभु का आनंद स्वार्थी नहीं है। फिलिप्पी कलीसिया के लिए लिख रहे हैं उन्नीस वचन में, काफी लोग इस वचन भी अपने लिए वो लोग इस्तेमाल करने के लिए कबूल करते रहते हैं। वो बोलेंगे परमेश्वर मेरे हर घटी को पूरी करेगा अपना धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है। उन्नीस वचन है, मेरा परमेश्वर, ऐसा करके लोग कहेंगे। लेकिन सोचिए, ये, ये वचन सब कलीसियाओं के लिए पौलुस ने नहीं लिखा है, खास फिलिप्पी कलीसियाओं के लिए लिखा गया है, क्योंकि वो लोगों के बारे में हम देख रहे हैं, वो लोग प्रभु के दास के लिए वो लोग अच्छी तरह भेंट चढ़ाए, दान दिया, सपोर्ट किया। बोलते अठारह वचन में तृप्त हो गया हूँ, Epaphroditus हाथों से मैंने पाया है, आप लोगों के जो बलिदान है बलिदान के रूप में स्वीकार कर रहा है। आप लोग मेरे को मदद किया। पंद्रह वचन में कहते हैं दूसरा कलीसिया वाला भले नहीं किए, आप लोग किए। जब मैं थिस्सलुनीके में था तभी भी आप लोग मेरे को मदद किए। ये सारे वचन के साथ हम उन्नीस वचन को समझना चाहिए। हमेशा मैं कहता हूँ, हमेशा कोई भी वचन को आइसोलेशन में, मतलब उसको दूसरे वचन से सेपरेट करके अर्थ निकालने के लिए कोशिश नहीं करना चाहिए। जैसा तेरह वचन है, काफी लोग इस्तेमाल करते हैं, मुझे बल देता है प्रभु से मैं सब कुछ कर सकता हूँ। ऐसा नहीं है। वो वचन किस ढंग से इस्तेमाल करना है, प्रभु के काम, प्रभु जो हमें करने के लिए बोलते हैं उसके लिए बल देगा। आनंदित रहने के लिए, संतुष्ट रहने के लिए, प्रभु की सेवा करने के लिए, पवित्र रहने के लिए जरूर परमेश्वर हमें बल देता है। वैसे इस्तेमाल करना है। वैसे उन्नीस वचन भी सब लोग बोलेंगे मेरा परमेश्वर मेरे गति को पूरी करेगा, लेकिन उन्हीं के लिए वो चीज काम करेगा जो लोग फिलिप्पी कलीसिया वाले जैसे सेवकाई में हाथ बढ़ाते हैं, प्रभु के दास के लिए सेवकाई की जरूरत को पूरा करते हैं, उनके मन को खुश करते हैं, उनको तृप्त करते हैं, उनके लिए जरूर आशीष लागू होगा। सारे कमी घटी को जरूर प्रभु पूरा करेगा। उन्नीस वचन काम पे लाना है चाहिए तो पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह ये चारों वचन को साथ मिलकर हम समझना चाहिए। बाइबल ऐसे एक किताब है, कोई भी एक वचन को अकेला लेकर के इंटरप्रेट करना एकदम गलत है, गलत परिणाम उसमें आता है। इसलिए काफी लोगों को पता नहीं रहता है, कोई एक वचन को लेकर गलत उपदेश भी पैदा हो जाता है। तो आज जो मेन वचन, दो वचन मैं आपके सामने समझाया है, तेरह वचन को अच्छी तरह समझ लीजिए। सब कुछ कर सकता मतलब हम जो मन मर्जी है सब करेंगे ऐसा नहीं है। प्रभु जो हमें करने के लिए बोलते हैं, हमें चाहते हैं पवित्र होने के लिए, प्रेम में रहने के लिए, आनंदित रहने के लिए, शांति से रहने के लिए, सब कुछ प्रभु हमें जरूर बल देंगे। आनंदित रहने के लिए भी वही हमें बल देता है, तो उसका बल को हम प्राप्त करें। और हमारा कमी घटी को आर्थिक जरूरत है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, उसमें प्रभु आपको बीज बोने के लिए आपको सिखाते हैं। बीज बोने बगैर फसल नहीं मिलता है। जरूर बीज बोएँगे, जैसे दूसरा कुरिन्थी नौ में बता रहे हैं, थोड़ा से बोएगा थोड़ा काटेगा, ज्यादा बीज बोएगा ज्यादा काटेगा। कोई भी कुड़कुड़ाते हुए नहीं, दुखी से नहीं, खुशी से देने वाले से प्रभु प्रसन्न रहता है। आज प्रभु को खुश करना चाहिए, प्रभु के दास लोग भी संतुष्ट होना चाहिए। यहाँ पर पौलुस लिखते हैं, मुझे सब मिल गया, मेरो मन खुश हो गया, लेकिन इसके लिए मैं नहीं, आपका खाता में इनाम बढ़ना चाहिए। ये भी दान और दशांश पाने वाले सेवक लोगों के मन में भी यही सही विचार होना चाहिए। मेरा जरूरत पूरा हो गया करके खुश केवल इस बात की नहीं है। ये होना चाहिए मेरे विश्वासी लोग प्रभु को देते हैं, इसलिए वो लोग प्रभु में आगे बढ़ेंगे, उनका इनाम बढ़ेगा, वो लोग प्रभु का और वचनों को भी समझ लेंगे। ऐसा करके उनके बारे में हम खुश होना चाहिए। जरूर एक एक गिलास पानी पिलाने से भी प्रभु से प्रतिफल बिना नहीं रह जाएगा। जरूर हम विश्वास कर सकते हैं, आनंद से देना चाहिए, खुशी से देना चाहिए। खास करके पौलुस जैसे लोग हैं, स्वार्थी नहीं है, हमेशा दूसरे के हित को सोचने वाले, ऐसे व्यक्ति के लिए हम हाथ बढ़ाएँगे, सेवकाई में आगे जाएँगे। गॉस्पल जो पिछले हफ्ते मनन किए हैं हम लोग बाइबल स्टडी में, सुसमाचार, ट्रैवलिंग गॉस्पल हर जगह में ले जाना है। उसमें खर्चा होते हैं, टिकट करने के लिए, जाने के लिए, आने के लिए, रहने के लिए, वो जरूरत को हमें पूरा करना है। केवल मेरे पास आता है इसलिए मैं दूँगा ऐसा नहीं। यहाँ पर लिख रहे थेसलोनिके में था तभी भी ये लोग उसको मदद किए। दूसरा जगह में भी सेवकाई में भी हम मददगार बनना चाहिए। फिर उसका आत्मा जीतेंगे, उसका भी हमें प्रतिफल स्वर्ग में रहेगा। इस बात जरूर समझ लेना चाहिए, स्वर्ग में हमारा प्रतिफल मिलेगा, पृथ्वी पर भी सौ गुना प्रतिफल यीशु मसीह ने वायदा किया है। इसलिए मेरे भाई बहन बच्चे लोग, आज जो भी बातें हैं मैंने मन खोल कर बात की आपसे, जरूर इन वचनों को अच्छी तरह समझ लीजिए, अच्छी तरह इंटरप्रेट कीजिए। प्रभु में आनंदित रहना मतलब ऐसा नहीं है नाचा है, गाना गाया है, वो तो अच्छी बात है। प्रभु में आनंदित रहना चाहिए, आनंद के साथ गाना गाना है, आनंद के साथ नाचना है। केवल गाना गाने से, नाचने से आनंद नहीं आ जाएगा, आनंद अंदर रहेगा। हम नाचने बगैर भी हम खुशी से रहेंगे, गाना गाएँगे, प्रभु की स्तुति करेंगे। जिसको गाना आता नहीं वो भी आनंदित रहेगा। जरूर ये आत्मिक चीजें, मन की बातें हैं, हृदय की बातें हैं। हृदय को हम संभालना है, हृदय के अंदर सही विचार को डालना है, वचन को डालना है, संदेश को डालना है, प्रभु के दास लोगों के जीवन को देखना है, उनके अनुसरण करना है। जरूर हम प्रभु में आनंदित रह पाएँगे। बल्कि बाहर की तरफ से खाना खाने से, टूर में जाने से आनंद मिलेगा ऐसा हम सोचेंगे, वो गलत विचार है। प्रभु में आनंदित रहो। फिर से मैं कहता हूँ, आनंदित रहो। तेरा मन शांति से रहे, तेरे कोमलता सबको पता चले, प्रभु निकट है, ऐसा करके लिख रहे हैं। मतलब हम हमेशा एक शांत स्वभाव कराएँगे, तभी हम आनंदित रह सकते हैं। हमारे बात को टेंशन लेते रहेंगे, चिड़चिड़ होते रहेंगे, गुस्सा करते रहेंगे, लोगों को भी दुख पहुंचाएँगे, हम भी हमेशा दुखी से रहेंगे। कुछ लोगों को कोई भी कुछ कर ही नहीं पाएँगे, जितना भी देते रहेंगे, जितना भी करते रहेंगे, वो लोग हमेशा फरियाद करते रहेंगे। ऐसे लोग प्रभु में कभी आनंदित नहीं रह पाते हैं। लेकिन आज हमें सीखना है, प्रभु के वचन से सीखना है, प्रभु के दास लोग से सीखना है। प्रभु पवित्र आत्मा में सिखाता है, सिखाता है। आइए हम प्रार्थना करेंगे। स्वर्ग पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद देते हैं। आज जो भी बातें हमने सुना है प्रभु जी, तेरा पवित्र वचन से ज्ञान जो हमको मिलता है प्रभु जी, आपके दास लोगों के द्वारा जो उनके जीवन में जो अनुभव है, बंदी खाना में भी प्रभु मृत्यु का सजा पाने के बावजूद भी आनंदित रहने के लिए दूसरे लोगों को सलाह दे रहे हैं प्रभु जी। उनका जीवन में प्रभु जी जो जो बातें हैं वो उचित है, पवित्र है, मनभावनी है, उसी को सोचते रहा, उसी के ऊपर अपना मन लगाए रखा प्रभु जी, हमेशा मन को लगा के रखा प्रभु जी, स्वर्गीय बातों को ऊपर मन लगा के रखा, इसलिए वो आनंदित रहा प्रभु जी। आज भी हम लोग भी स्वर्गीय बातों को सोचते रहें, आत्मिक चीजों को सोचते रहें प्रभु जी। छोटे मोटे बातों में, झगड़ा में हम फंसे हुए न रहें, लोगों के ऊपर नाराजगी में न रहें, किसी को दुख देने वाले न रहें प्रभु जी, सेवकाई में हाथ बढ़ाने वाले रहें प्रभु जी। आपसे बल पाकर आप जो भी चाहते हैं वो करने के लिए हमको मदद कीजिए। आनंदित रहने के लिए, संतुष्ट रहने के लिए, मन में हमेशा भरपूरी से खुशी से रहने के लिए मेरे लिए, मेरे भाई बहन बच्चों को मदद कीजिए परमेश्वर। आज ये संदेश को आपने आशीष दिया, मैं विश्वास करता हूँ ये संदेश मेरे लिए भी, मेरे भाई बहन बच्चों के लिए भी आशीष के कारण रहें, आत्मिक ज्ञान पाएं, आत्मिक समझ को पाएं, वचन को सही ढंग से समझ लें, सही ढंग से उसको इंटरप्रेट करें, अर्थ निकालें, सही ढंग से उसको इस्तेमाल करें। एक एक बातों को आपके हाथों में समर्पण करता हूँ। आप हमारे साथ बात किया, हम आपका धन्यवाद देते हैं। यीशु मसीह के नाम से माँगता हूँ स्वर्गीय पिता, आमीन।